C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय एक। Poornank. पृष्ठ उन्नीस। एक दशमलव पाँच दशमलव सात। Gunan ko Aasan Banana. निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक माइनस पच्चीस गुणा सैंतीस गुणा चार को हम कोष्ठकों में माइनस पच्चीस गुणा सैंतीस गुणा चार बराबर माइनस नौ सौ पच्चीस गुणा चार बराबर माइनस तीन हजार सात सौ के रूप में ज्ञात कर सकते हैं। पृष्ठ बीस। अथवा हम इसे इस प्रकार भी कर सकते हैं। माइनस पच्चीस गुणा सैंतीस गुणा चार बराबर माइनस पच्चीस गुणा चार गुणा सैंतीस बराबर कोष्ठकों में माइनस पच्चीस गुणा चार गुणा सैंतीस बराबर माइनस सौ गुणा सैंतीस बराबर माइनस तीन हजार सात सौ। कौन सी विधि आसान है? स्पष्ट रूप से दूसरी विधि आसान है, क्योंकि माइनस पच्चीस को चार से गुणा करने पर माइनस सौ प्राप्त होता है, जिसे सैंतीस से गुणा करना आसान है। ध्यान दीजिए, दूसरी विधि में पूर्णांकों की क्रम विनिमेयता और सहचारिता सम्मिलित हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि पूर्णांकों की क्रम विनिमेयता, सहचारिता और वितरणता परिकलन को सरल बनाने में हमारी सहायता करती हैं। आइए इससे आगे और देखें कि इन गुणों का उपयोग करते हुए कैसे परिकलनों को आसान बनाया जा सकता है। दो, सोलह गुणा बारह ज्ञात कीजिए। सोलह गुणा बारह को सोलह गुणा कोष्ठकों में दस जमा दो के रूप में लिखा जा सकता है। सोलह गुणा बारह बराबर सोलह गुणा कोष्ठकों में दस जमा दो बराबर सोलह गुणा दस जमा सोलह गुणा दो बराबर एक सौ साठ जमा बत्तीस बराबर एक सौ बानवे। तीन, माइनस तेईस गुणा अड़तालीस बराबर माइनस तेईस गुणा कोष्ठकों में पचास घटा दो बराबर माइनस तेईस गुणा पचास घटा माइनस तेईस गुणा दो बराबर माइनस एक हजार एक सौ पचास घटा माइनस छियालीस बराबर माइनस एक हजार एक सौ चार।
चार, माइनस पैंतीस गुणा माइनस अट्ठानवे बराबर माइनस पैंतीस गुणा कोष्ठकों में माइनस सौ जमा दो बराबर माइनस पैंतीस गुणा माइनस सौ जमा माइनस पैंतीस गुणा दो बराबर तीन हज़ार पाँच सौ जमा माइनस सत्तर बराबर तीन हज़ार चार सौ तीस। पाँच, बावन गुणा माइनस आठ जमा माइनस बावन गुणा दो बराबर बावन गुणा माइनस आठ जमा बावन गुणा माइनस दो बराबर बावन गुणा कोष्ठकों में माइनस आठ जमा माइनस दो बराबर बावन गुणा माइनस दस बराबर माइनस पाँच सौ बीस। प्रयास कीजिए। वितरण गुण का उपयोग करते हुए माइनस उनचास गुणा अठारह, माइनस पच्चीस गुणा माइनस इकतीस, सत्तर गुणा माइनस उन्नीस जमा माइनस एक गुणा सत्तर के मान ज्ञात कीजिए। उदाहरण दो। निम्नलिखित में से प्रत्येक गुणनफल को ज्ञात कीजिए। एक, माइनस अठारह गुणा माइनस दस गुणा नौ, दो, माइनस बीस गुणा माइनस दो गुणा माइनस पाँच गुणा सात, तीन, माइनस एक गुणा माइनस पाँच गुणा माइनस चार गुणा माइनस छः। हल। एक, माइनस अठारह गुणा माइनस दस गुणा नौ बराबर कोष्ठकों में माइनस अठारह गुणा माइनस दस गुणा नौ बराबर एक सौ अस्सी गुणा नौ बराबर एक हज़ार छः सौ बीस। दो, माइनस बीस गुणा माइनस दो गुणा माइनस पाँच गुणा सात बराबर माइनस बीस गुणा कोष्ठकों में माइनस दो गुणा माइनस पाँच गुणा सात बराबर कोष्ठकों में माइनस बीस गुणा दस गुणा सात बराबर माइनस एक हज़ार चार सौ। तीन, माइनस एक गुणा माइनस पाँच गुणा माइनस चार गुणा माइनस छः बराबर कोष्ठकों में माइनस एक गुणा माइनस पाँच गुणा कोष्ठकों में माइनस चार गुणा माइनस छः बराबर पाँच गुणा चौबीस बराबर एक सौ बीस। उदाहरण तीन, सत्यापित कीजिए। माइनस तीस गुणा कोष्ठकों में तेरह जमा माइनस तीन बराबर कोष्ठकों में माइनस तीस गुणा तेरह जमा कोष्ठकों में माइनस तीस गुणा माइनस तीन।
पृष्ठ 21। हल। माइनस तीस गुणा कोष्ठकों में तेरह जमा माइनस तीन बराबर माइनस तीस गुणा दस बराबर माइनस तीन सौ। कोष्ठकों में माइनस तीस गुणा तेरह जमा कोष्ठकों में माइनस तीस गुणा माइनस तीन बराबर माइनस तीन सौ नब्बे जमा नब्बे बराबर माइनस तीन सौ। इसलिए माइनस तीस गुणा कोष्ठकों में तेरह जमा माइनस तीन बराबर कोष्ठकों में माइनस तीन गुणा तेरह जमा कोष्ठकों में माइनस तीस गुणा माइनस तीन। उदाहरण चार। पंद्रह प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं। एक, गुरप्रीत सभी प्रश्नों को हल करती है, परंतु उसके उत्तरों में से केवल नौ सही हैं। उसने कुल कितने अंक प्राप्त किए हैं? दो, उसके एक मित्र के केवल पाँच उत्तर सही हैं। उस मित्र के द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं? हल। एक एक सही उत्तर के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर चार, इसलिए नौ सही उत्तरों के लिए दिए गए अंक बराबर चार गुणा नौ बराबर छत्तीस। एक गलत उत्तर के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर माइनस दो, इसलिए छह बराबर पंद्रह घटा नौ गलत उत्तरों के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर माइनस दो गुणा छह बराबर माइनस बारह। इसलिए गुरप्रीत द्वारा प्राप्त किए गए अंक बराबर छत्तीस जमा माइनस बारह बराबर चौबीस। दो, एक सही उत्तर के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर चार। इस प्रकार पाँच सही उत्तरों के लिए दिए गए अंक बराबर चार गुणा पाँच बराबर बीस। एक गलत उत्तर के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर माइनस दो, अतः दस बराबर पंद्रह घटा पाँच गलत उत्तरों के लिए दिए जाने वाले अंक बराबर माइनस दो गुणा दस बराबर माइनस बीस। इसलिए गुरप्रीत के मित्र द्वारा प्राप्त किए गए अंक बराबर बीस जमा माइनस बीस बराबर शून्य। उदाहरण पाँच। मान लीजिए कि हम पृथ्वी से ऊपर की दूरी को धनात्मक Poornank से निरूपित करते हैं और पृथ्वी से नीचे की दूरी को ऋणात्मक Poornank से निरूपित करते हैं, तो निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। एक, एक उत्थापक यानी एलिवेटर किसी खान कूपक में पाँच मीटर प्रति मिनट की दर से नीचे जाता है। एक घंटे पश्चात उसकी स्थिति क्या होगी?
दो, यदि वह भूमि से 15 मीटर ऊपर से नीचे जाना शुरू करता है तो 45 मिनट बाद उसकी स्थिति क्या होगी? हल। एक, क्योंकि उत्थापक नीचे की ओर जा रहा है, इसलिए उसके द्वारा तय की गई दूरी को ऋणात्मक Poornank से निरूपित किया जाएगा। एक मिनट में उत्थापक की स्थिति में परिवर्तन बराबर माइनस पाँच मीटर। साठ मिनट पश्चात उत्थापक की स्थिति में परिवर्तन बराबर माइनस पाँच गुणा साठ बराबर माइनस तीन सौ मीटर, अर्थात भूमि की सतह से तीन सौ मीटर नीचे। दो, पैंतालीस मिनट में उत्थापक की स्थिति में परिवर्तन बराबर माइनस पाँच गुणा पैंतालीस बराबर माइनस दो सौ पच्चीस मीटर। इसलिए उत्थापक की अंतिम स्थिति बराबर माइनस दो सौ पच्चीस जमा पंद्रह बराबर माइनस दो सौ दस मीटर, अर्थात भूमि की सतह से 210 मीटर नीचे। पृष्ठ 22। प्रश्नावली एक दशमलव तीन। एक, निम्नलिखित गुणनफलों को ज्ञात कीजिए। ए तीन गुणा माइनस एक, बी माइनस एक गुणा दो सौ पच्चीस, सी माइनस इक्कीस गुणा माइनस तीस, डी माइनस तीन सौ सोलह गुणा माइनस एक, ई माइनस पंद्रह गुणा शून्य गुणा माइनस अठारह, एफ माइनस बारह गुणा माइनस ग्यारह गुणा दस, जी नौ गुणा माइनस तीन गुणा माइनस छः, एच माइनस अठारह गुणा माइनस पाँच गुणा माइनस चार, आई माइनस एक गुणा माइनस दो गुणा माइनस तीन गुणा चार, जे माइनस तीन गुणा माइनस छः गुणा माइनस दो गुणा माइनस एक। दो, निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। ए अठारह गुणा कोष्ठकों में सात जमा माइनस तीन बराबर कोष्ठकों में अठारह गुणा सात जमा कोष्ठकों में अठारह गुणा माइनस तीन। बी माइनस इक्कीस गुणा कोष्ठकों में माइनस चार जमा माइनस छः बराबर कोष्ठकों में माइनस इक्कीस गुणा माइनस चार जमा कोष्ठकों में माइनस इक्कीस गुणा माइनस छः। तीन, एक, किसी भी Poornank ए के लिए माइनस एक गुणा ए किसके समान है? दो, वह Poornank ज्ञात कीजिए जिसका माइनस एक के साथ गुणनफल है ए माइनस बाईस, बी सैंतीस, सी शून्य।
चार, माइनस एक गुणा पाँच से आरंभ करके विभिन्न गुणनफलों द्वारा कोई पैटर्न दर्शाते हुए माइनस एक गुणा माइनस एक बराबर एक को निरूपित कीजिए। पाँच, उचित गुणों का उपयोग करते हुए गुणनफल ज्ञात कीजिए। ए छब्बीस गुणा माइनस अड़तालीस जमा माइनस अड़तालीस गुणा माइनस छत्तीस। बी आठ गुणा तिरपन गुणा माइनस एक सौ पच्चीस। सी पंद्रह गुणा माइनस पच्चीस गुणा माइनस चार गुणा माइनस दस। डी माइनस इकतालीस गुणा एक सौ दो। ई छः सौ पच्चीस गुणा माइनस पैंतीस जमा माइनस छः सौ पच्चीस गुणा पैंसठ। एफ सात गुणा कोष्ठकों में पचास घटा दो। जी माइनस सत्रह गुणा माइनस उनतीस। एच माइनस सत्तावन गुणा माइनस उन्नीस जमा सत्तावन। छः किसी हिमीकरण यानी ठंडा प्रक्रिया में कमरे के तापमान को 40 डिग्री सेल्सियस से 5 डिग्री सेल्सियस प्रति घंटे की दर से कम करने की आवश्यकता है। इस प्रक्रिया के शुरू होने के 10 घंटे बाद कमरे का तापमान क्या होगा? सात। दस प्रश्नों वाले एक कक्षा टेस्ट में प्रत्येक सही उत्तर के लिए पाँच अंक दिए जाते हैं और प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस दो अंक दिए जाते हैं एवं प्रयत्न नहीं किए गए प्रश्नों के लिए शून्य दिया जाता है। एक, मोहन चार प्रश्नों का सही और छह प्रश्नों का गलत उत्तर देता है। उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं? दो, रेशमा के पाँच उत्तर सही हैं और पाँच उत्तर गलत हैं। उसके द्वारा प्राप्त अंक कितने हैं? तीन, हिना ने कुल सात प्रश्न किए हैं, उनमें से दो का उत्तर सही है और पाँच का उत्तर गलत है, तो उसे कितने अंक प्राप्त होते हैं? आठ, एक सीमेंट कंपनी को सफ़ेद सीमेंट बेचने पर आठ रुपये प्रति बोरी की दर से लाभ होता है और स्लेटी यानी ग्रे रंग की सीमेंट बेचने पर पाँच रुपये प्रति बोरी की दर से हानि होती है। ए, किसी महीने में वह कंपनी तीन हज़ार बोरियाँ सफ़ेद सीमेंट की और पाँच हज़ार बोरियाँ स्लेटी सीमेंट की बेचती है। उसका लाभ अथवा हानि क्या है? बी, यदि बेची गई स्लेटी सीमेंट की बोरियों की Sankhya 6400 है तो कंपनी को स्लेटी सीमेंट की कितनी बोरियाँ बेचनी चाहिए ताकि उसे न तो लाभ हो और न ही हानि?
पृष्ठ तेईस। नौ। निम्नलिखित को सत्य कथन में परिवर्तित करने के लिए रिक्त स्थान को एक Poornank से प्रतिस्थापित कीजिए। ए माइनस तीन गुणा डैश बराबर सत्ताईस, बी पाँच गुणा डैश बराबर माइनस पैंतीस, सी डैश गुणा माइनस आठ बराबर माइनस छप्पन, डी डैश गुणा माइनस बारह बराबर एक सौ बत्तीस। एक दशमलव छः पूर्णांकों का विभाजन। हम जानते हैं कि विभाजन गुणा की विपरीत संक्रिया है। आइए पूर्ण संख्याओं के लिए एक उदाहरण देखें। क्योंकि तीन गुणा पाँच बराबर पंद्रह है, इसलिए पंद्रह भाग पाँच बराबर तीन और पंद्रह भाग तीन बराबर पाँच है। इसी प्रकार चार गुणा तीन बराबर बारह से बारह भाग चार बराबर तीन एवं बारह भाग तीन बराबर चार प्राप्त होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पूर्ण संख्याओं के प्रत्येक गुणन कथन के लिए दो विभाजन या भाग कथन हैं। क्या आप पूर्णांकों के लिए गुणन कथन एवं संगत भाग कथनों को लिख सकते हैं? निम्नलिखित सारणी को देखिए और इसे पूरा कीजिए। गुणन कथन, संगत भाग कथन। दो गुणा माइनस छः बराबर माइनस बारह, माइनस बारह भाग माइनस छः बराबर दो, माइनस बारह भाग दो बराबर माइनस छः, माइनस चार गुणा पाँच बराबर माइनस बीस, माइनस बीस भाग पाँच बराबर माइनस चार, माइनस बीस भाग माइनस चार बराबर पाँच, माइनस आठ गुणा माइनस नौ बराबर बहत्तर, बहत्तर भाग डैश बराबर डैश, बहत्तर भाग डैश बराबर डैश, माइनस तीन गुणा माइनस सात बराबर डैश, डैश भाग माइनस तीन बराबर डैश, डैश, माइनस आठ गुणा चार बराबर डैश, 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 पाँच गुणा माइनस नौ बराबर डैश, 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 माइनस दस गुणा माइनस पाँच बराबर डैश, डैश, डैश।
उपर्युक्त से हम देखते हैं कि माइनस बारह भाग दो बराबर माइनस छः, माइनस बीस भाग पाँच बराबर माइनस चार, माइनस बत्तीस भाग चार बराबर माइनस आठ, माइनस पैंतालीस भाग पाँच बराबर माइनस नौ। हम देखते हैं कि जब हम एक ऋणात्मक Poornank को धनात्मक Poornank से भाग देते हैं तो हम उन्हें पूर्ण संख्याओं के रूप में भाग देते हैं और उसके पश्चात भागफल से पहले ऋण चिन्ह यानी माइनस रख देते हैं। हम यह भी देखते हैं कि बहत्तर भाग माइनस आठ बराबर माइनस नौ, बहत्तर भाग माइनस नौ बराबर माइनस आठ और पचास भाग माइनस दस बराबर माइनस पाँच, पचास भाग माइनस पाँच बराबर माइनस दस। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब हम एक धनात्मक Poornank को एक ऋणात्मक Poornank से भाग देते हैं तो सर्वप्रथम हम उन्हें पूर्ण संख्याओं के रूप में भाग देते हैं और उसके पश्चात भागफल के सामने ऋण चिन्ह यानी माइनस रख देते हैं। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए ए माइनस सौ भाग पाँच, बी माइनस इक्यासी भाग नौ, सी माइनस पिछहत्तर भाग पाँच, डी माइनस बत्तीस भाग दो। पृष्ठ चौबीस। क्या हम कह सकते हैं कि माइनस अड़तालीस भाग आठ बराबर अड़तालीस भाग माइनस आठ? आइए जांच करते हैं। हम जानते हैं कि माइनस अड़तालीस भाग आठ बराबर माइनस छः और अड़तालीस भाग माइनस आठ बराबर माइनस छः, इसलिए माइनस अड़तालीस भाग आठ बराबर अड़तालीस भाग माइनस आठ। निम्नलिखित के लिए इसकी जांच कीजिए। एक, नब्बे भाग माइनस पैंतालीस और माइनस नब्बे भाग पैंतालीस। दो, माइनस एक सौ छत्तीस भाग चार और एक सौ छत्तीस भाग माइनस चार। व्यापक रूप में किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांकों a तथा b के लिए a भाग माइनस बी बराबर माइनस ए भाग b, जहां b शून्य के बराबर नहीं है। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए a 125 भाग माइनस पच्चीस, बी अस्सी भाग माइनस पाँच, सी चौंसठ भाग माइनस सोलह।
अंत में हम देखते हैं कि माइनस बारह भाग माइनस छः बराबर दो, माइनस बीस भाग माइनस चार बराबर पाँच, माइनस बत्तीस भाग माइनस आठ बराबर चार, माइनस पैंतालीस भाग माइनस नौ बराबर पाँच। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जब हम एक ऋणात्मक Poornank को एक ऋणात्मक Poornank से भाग देते हैं तो सर्वप्रथम हम उन्हें पूर्ण संख्याओं के रूप में भाग देते हैं और उसके पश्चात भागफल से पहले धनात्मक चिन्ह यानी प्लस रख देते हैं। व्यापक रूप में किन्हीं दो ऋणात्मक पूर्णांकों a तथा b के लिए माइनस ए भाग माइनस बी बराबर a भाग b, जहां b शून्य के बराबर नहीं है। प्रयास कीजिए, ज्ञात कीजिए a माइनस छत्तीस भाग माइनस चार, b माइनस दो सौ एक भाग माइनस तीन, c माइनस तीन सौ पच्चीस भाग माइनस तेरह। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।